हैलो फ्रेंट्स कैसे आप सब उमीद करते हूंँ आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज की रेशीपी मेरी बेंगोली रेशीपी बेंगोली रेशीपी में बनाऊँगे आज लौकी भाजी तो चलिए देखते हैं तो लौकी भाजी के लिया है मैंने यहाँ पर 5-6 हरी मिर्च, दो टमाटर, थोड़ा सा अद्रक, थोड़ा सा धनिया पत्ता, मसाला मैंने लिया है यहाँ पर धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, थोड़ा सा सर्सो तो मैंने यहां पर ये कलॉकी लिया था उसको पहले सा चील लिया फिर चील के धो के काट लिया यहां पर तो देखिए मैं इसको बारी काट लूँगी तो पहले गोल गोल पीस में इसको काटूँगी फिर लंबे लंबे स्लाइस में इसको मैं काट लूँगी तो आप देख सकते हैं मैंने लम्मे लम्मे स्लाइस में काट लिया है लौकी को तो मैंने यहाँ पे यह एक लौकी पूरा ऐसे ही काटा है अब मैं सर्सो को सिल्वट्टे में पीस लूँगे सिल्वट्टे में पीसने से तोड़ा सिल्वट्टे का सौध अलग आता है कर च ग्रिंडर में भी सकते हो तो मैंने यहां पेस सिल्वट्टे में पीसा है तो सर्षोगों बारेक पीस लेना है तो देखिए मैंने एक सर्षोग को बारेक एक तम पेस्ट बना लिया है एकदम मीहीन सा पेस्ट बन गया है मेरा सरसो अब मैं इसको एक कटोरी में निकाल लूँगी तो कटोरी में मैंने निकाल लिया है यहाँ पे मैं अद्रक और हरी मिर्च को भी इसी सिल्वट्टे में पीस लूँगी अद्रक और हरी मिर्च को भी मैंने पेस्ट बना लिया है अच्छे से तो दोस्तों आप अगर मेरे चैलेंग पे नहीं हो तो मेरे चैलेंग को सस्क्राइब करना और बैल एकन को प्रेस करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना कमेंट करना और लाइक करना तो मैंने पेस्ट निकाल लिया आया कटूरी में अब मैं ग्यास ओन कर दूँगी ग्यास ओन करने के बाद मैं कडाई को बिठा दूँगी कडाई गरम होने दूँगी तो कडाई मेरा गरम हो गया है अब मैं इसमें तेल एट कर दूँगी है इसमें दो सुकी मिट्च आठ कर दोंगी और सर्सो अड़्ट कर दोंगी कि इस सर्सो को थोड़ा चटक ने दोंगे लुआ है कि उससे मेरा चटक क्या है मैं अब इसमें तॉमाटर एक कर दूंगी तामाटर को मैं थोड़ा सा हिला लूंगी अब मैं इसमें नमक याट कर दूंगी नमक याट करने से तामाटर एकदम सौफ्ट हो जाएगा तामाटर पूरा गल जाएगा या लूझा अब मैं इसमें अद्रक और हरी मिश का पेस्ट एड़ कर दूंगी और इसको भी मैं अच्छे से लिला लूझा इड़ा कि इसकारा लौकी मेंने येट तो दिया है इसमें मसाला के साथ मैं इसको इन मिला लोंगी थोड़ा कि तो माटर के साथ अच्छे से मिला ले लोग भी तो ऐसे पाच निट तक मिलाते रहे फिर इसमें हल्दी पाउडर एड़ कर दे फिर धनिया पाउडर एड़ कर दे फिर जीरा पाउडर फिर मसाला को भी लौकी के साथ मिला लेना है लौकी में से ऐसे ही पानी निकल जाएगा तो इसमें पानी नहीं चाहिए पानी नहीं डालना पड़ेगा लौकी में से ऐसे ही पानी निकलता है अब मैं इसको पास-दस मिनिट के लिए ढख दूँगी तो पास-दस मिनिट के बाद मैं ढखकन को हटा लूँगी तो देखिए लौकी में से देखिए पानी निकला है अब मैं इसको हिला लूँगी अच्छे से अच्छे से हिला लेना है फिर पाच-दस मिनिट के लिए फिर से मैं धकन को लगा दूँगी पाच-दस मिनिट के बाद मैं धकन को हटा लूँगी तो देखिए लौकी अच्छे से गल गया है जो सरसो को मैंने सिल्वट्टे में पीस ले आता उसको मैं थोड़ा पानी से मिला के पतला कर लिया है अब मैं सरसो को लौकी में एड़ कर दूँगी फिर सरसो को अच्छे से लौकी में मिला लेना है तो देखिए अच्छे से सरसो मिल चुका है यहाँ पर लौकी में तो दोस्तो लौकी मेरी बन के रेड़ी है तो लौकी की भाजी कैसी लगी है कमेंट करकर जरूर बताना ये बहुत असान सी रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है जब आपको कुछ समझना आया तो लौकी भाजी जरूर बनाए